Daily current news में अभी की खबर है Sachindra Nath Sanyal की पुण्यतिथि। आज यानी 7 फरवरी को प्रसिद्ध राष्ट्रवादी और स्वतंत्रता सेनानी Sachindra Nath Sanyal की पुण्यतिथि है। बता दें कि Sachindra Nath Sanyal क्रांतिकारी संगठन हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन यानी एचआरए के संस्थापकों में से एक थे। इनका जन्म 3 अप्रैल 1893 को बनारस में हुआ था। यह एक बंगाली ब्राह्मण समुदाय से थे। छोटी उम्र से ही स्वतंत्र और क्रांतिकारी विचार रखने वाले Sachindra Nath ने देश भर में युवाओं को प्रेरित किया। 1913 से भारत में ब्रिटिश राज के दौरान क्रांतिकारी विचारों को जागृत करने में इन्होंने प्रमुख भूमिका निभाई। इस दौरान इन्होंने पटना में अनुशीलन समिति नामक संगठन की एक शाखा की स्थापना भी की। यह रास बिहारी बोस के करीबी सहयोगी थे और गदर पार्टी की योजना का हिस्सा थे। इस योजना में शामिल होने के लिए इन्हें उम्र कैद की सजा हुई। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में सेलुलर जेल में कारावास के दौरान 1922 में इन्होंने अपनी पुस्तक bandi jeevan A Life of Captivity लिखी। बाद में इन्हें कुछ समय के लिए जेल से रिहा कर दिया गया, किंतु पुनः ब्रिटिश विरोधी गतिविधियों में शामिल होने के कारण इन्हें अप्रैल 1927 में दूसरी बार सेलुलर जेल भेजा गया। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान इन्होंने जापानी मदद से भारत को आज़ाद कराने का समर्थन किया। 1941 में भारत रक्षा अधिनियम के तहत इन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। इस दौरान इन्हें तपेदिक यानी टीबी की बीमारी हो गई, जो उनके लिए घातक साबित हुई। अंततः 7 फरवरी 1942 को उनका निधन हो गया। तो चलिए देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। Sachindra Nath Sanyal के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह क्रांतिकारी संगठन हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन यानी एचआरए के संस्थापकों में से एक थे। दो, 1925 में इन्होंने अपनी पुस्तक bandi jeevan लिखी। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अभी के लिए बस इतना ही, शुक्रिया। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।